18 या 19 सगर से 2024 रक्षा बंधन इन शुब मूरत में कभी विबाद सकते हैं भाई को राखी नोट कर ले समय आज हम इस वीडियो में आपको बताएंगे साल 2024 में रक्षा बंधन का मनाय जाएगा भाई को राखी बादने के शुब मूरत क्या क्या है बदरा काल का समय पूजा विधी और राखी बाद दे समय किन बातों का ध्यान रखना चाहिए रक्षा बंधन हर साल सावन मास की पूर्णिमा को मनाय जाता है इस दिन बहने भाई की कलाई में राखी बाद कर उनकी दिरभायू की कामना करती है इस साल रक्षा बंदन 19 अगस्त सोमवाल को है इस दिन भद्रा होने के साथ ही कई शुब्योग बनेंगे आईए जानते हैं साल 2024 में रक्षा बंदन कब है भद्रा का समय भाई को राखी बादने के मूरत विधी और राखी बादते समय ध्यान रखी जाने वाली बाते क्या हैं रक्षा बंदन शुब्मोरत 2024 जोतिशनुसा साल 2024 में रक्षा बंदन का पार्व 19 अगस्त को मनाय जाएगा पौनिमा तिथी प्रारंबो होगी 19 अगस्त प्रातकाल 3 बचकर 4 मिनट पर पौनिमा तिथी समापत होगी 19 अगस्त रातरी 11 बचकर 55 मिनट पर राखी बादने का शोब मूरत होगा समय होगा उन्नी सगस्त प्राताकाल नौ बच कर 51 मिनाच से दो पहर एक बच कर 30 मिनाच तक रक्षा बंदन पर इन बातों का रखे ध्यान शास्त्रों के अनुसार राकी का त्योहार हमशा भद्रा नहीं तो शोब मूरत मैं ही मनाना चाहिए भाई का तिलग करते समय उनका मूँ दक्षर दिशा की और नहीं होना चाहिए राकी बाते समय भाई का मूँ पूर्व दिशा की और होना चाहिए और बहन का मूँ पश्चिम दिशा की और होना शुब माना जाता है राकी कभी भी राहुकाल और भद्राकाल में नहीं बाद नी चाहिए रक्षा बंधन पूजा वी थी रक्षा बंधन की दिन सुबाइस नान के बाद पूजा की थाल सजाकर अपने इश्ट दिवी देवता की पूजा करें भाई को राखी बाद में से पहली श्री गणीज जी और भगवाल श्री किष्ण को राखी अर्पित करें इसके बाद शुब मूरत में भाई का तिलख करें उनकी दाही निकलाई पर राखी बाद है इसके बाद आरती करें और भाई का मुँ मिठा कर उनकी दिर्वायू की काम ना करें। फ्रेंड्स अगर आपको हमारी द्वारा दी गई ये सबी जानकारियां पसंद आई हों तो आप उपचार्ण उसके चैनल को सब्सक्राइब लाइक और शेयर करना ना भूलें।